Everyone, welcome back to Canvas classes and चलिए स्टार्ट करते हैं the revision of metallurgy. ठीक है, चलिए तो मेटल्स नेचर में दो तरीके से मिलती हैं, या तो प्योर फॉर्म में that is elemental form, या फिर कंबाइंड स्टेट में। और बेसिकली क्या होता है, किसी भी कंपाउंड से जिससे आप एक पर्टिकुलर एलिमेंट को इकोनॉमिकली सस्ते में एक्सट्रैक्ट कर सकें उसको ओर कहते हैं। तो उसमें जो प्रेजेंट मेटल है उसके अलावा बाकी क्या होंगी इंप्योरिटीज, उनको कहते हैं गैंग, राइट। इस गैंग को हमें हटाना होता है, रिमूव करना होता है ताकि हमें प्योर मेटल मिल सके। तो इस गैंग को रिमूव करने के लिए जो प्रोसेसेस हैं उनको हम देखेंगे। सबसे पहले एक बार हम सारी सारी इंपॉर्टेंट ओर्स की लिस्ट को देख लेते हैं। लिथियम के लिए ओर क्या है, spodumene, formula is LiAlSi2 O6। Second is lepidolite. ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है मैं उनको एक बार हाईलाइट कर देता हूँ। जैसे कॉमन सॉल्ट तो आपको पता ही है, बोरेक्स आपको पता होना चाहिए, याद होना चाहिए। ट्रोना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Soda ash Na2CO3, feldspar NaAlSi3O8, ये आपको पता होना चाहिए किसका है, है ना, सोडियम का है फेल्सपार, ये भी पता होना चाहिए। सिल्विन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, स्कोनाइट भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मैग्नीशियम का मैग्नेसाइट यस इंपॉर्टेंट है। Dolomite MgCO3, CaCO3, carnallite KCl MgCl2.6H2O, Epsom salt MgSO4.7H2O, ये चारों चारों इंपॉर्टेंट है। Then gypsum CSO4.2H2, ये आपने एस ब्लॉक में पढ़ा ही होता है। लाइमस्टोन कैल्शियम कार्बोनेट सबको पता है। Phosphorite Ca3PO4 twice calcium phosphate, fluorspar CF2, bauxite Al2O3.2H2O, जबकि ncert में इसका फॉर्मूला थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। डायस्पोर पढ़ने की उतनी जरूरत नहीं है। Corundum Al2O3, cryolite Na3AlF6, cassiterite tin का होता है SnO2, lead के लिए galena PbS, cerussite PbCO3 and anglesite PbSO4। तो ये भी क्वेश्चन में पूछा जाता है, काफी कॉमन है ये वाले। Then copper के लिए चैल्कोपायराइट CuFeS2, ठीक है, chalcocite Cu2S, cuprite Cu2O, azurite और मैलेकाइट, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं। सिल्वर के लिए अर्जेंटाइट Ag2S, ठीक है। नेक्स्ट वन नहीं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। आयरन के लिए इंपॉर्टेंट है hematite, limonite, magnetite, siderite, iron pyrite, जिसको फूल्स गोल्ड भी कहते हैं क्योंकि ये सोने की तरह चमकता है, ठीक है, येलोइश कलर होता है इसका। मर्क्यूरी के लिए सिनाबार, जिंक के लिए जिंक ब्लेंड और calamine ZnCO3, zincite ZnO। तो ये सारे सारे इंपॉर्टेंट है। अब इसके नोट्स आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएंगे, ठीक है, बाकी मेरे Instagram के ऊपर भी मिल जाएंगे, paaras_thakur पे आप लोग इंस्टा पे अगर हो, ठीक है, तो मेरे प्रोफाइल पे जा सकते हैं। और you can just search canvas classes on Insta, तो वहां पर इसके नोट्स वहां पर भी अपलोड होते हैं, राइट। अब नेक्स्ट बात आती है कि और में से हमें गैंग पार्टिकल को हटाना है, जो अनवांटेड मटेरियल है उसको हटाना है, ठीक है। तो उसके लिए पूरा स्टार्टिंग प्रोसेस क्या होगा, देखिए जो और पार्टिकल उसको पहले तोड़ा जाएगा, जो बड़े बड़े पीसेस हैं उनको फाइन पाउडर में तोड़ा जाता है। तो पहले क्रश करते हैं, फिर उसको बिल्कुल पाउडर फॉर्म में ले आते हैं। उसके बाद उससे गैंग पार्टिकल्स को रिमूव करने के प्रोसेस को कहते हैं कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर।
तो ये वो कंसंट्रेशन नहीं जो आपने मोल कॉन्सेप्ट में पढ़ा हुआ है। कंसंट्रेशन ऑफ ओर का मतलब ओर में से अनवांटेड पार्टिकल्स को निकालना, हटाना। इसके हमारे पास मेन चार तरीके हैं। ग्रेविटी सेपरेशन, जिसको हाइड्रोलिक वॉशिंग भी कहते हैं, second froth flotation method, third is magnetic separation and fourth is leaching. ठीक है, तो यहां तक की कहानी याद होगी। चलिए अब एक एक करके प्रोसेस को पढ़ लेते हैं। ग्रेविटी सेपरेशन में क्या होता है, आपको पानी से धोते हैं, इसको हाइड्रोलिक वॉशिंग भी कहते हैं। और ग्रेविटी सेपरेशन का जो फंडामेंटल प्रिंसिपल है that is कि भैया ओर की डेंसिटी और गैंग की डेंसिटी में डिफरेंस होगा। मतलब इंप्योरिटीज या तो भारी होंगी या हल्की होंगी, या और भारी होगा और हल्का होगा। तो दोनों की डेंसिटीज में डिफरेंस होने की वजह से एक जो भारी पार्टिकल्स होंगे वो नीचे डूब जाएंगे पानी में, और जो हल्के होंगे वो पानी के साथ ऊपर बह जाएंगे। तो पानी जब इस तरह से फ्लो करता है तो भारी पार्टिकल नीचे बैठ जाते हैं और हल्के पार्टिकल ऊपर से निकल जाते हैं। तो अगर इंप्योरिटीज आपकी लाइट वेट हुई तो वो पानी के बहाव के साथ निकल जाएंगी। तो this method is called gravity separation. और ग्रेविटी सेपरेशन भैया कहाँ इस्तेमाल किया जाता है? देखिए, the lighter gangue particles are washed away leaving the heavier ores. Heavier ore generally कौन से होते हैं? Oxide ores, Fe2O3, Fe3O4 etcetera के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। Next method is froth flotation. Froth flotation को मेनली सल्फाइड ओर्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कॉपर का सल्फाइड ओर, सिल्वर का, जिंक का या लेड का। इसमें क्या करते हैं, इसमें कुछ इस तरह का हमारे पास सेटअप होता है जिसमें हमने यहां पर पानी में क्या किया, एक हमने पल्प बनाया है, जो ओर है हमारा पाउडर फॉर्म में ओर होता है ना, उसका पल्प बनाते हैं ऑयल के साथ मिक्स करके। एक सूटेबल ऑयल होता है, ऐसा नहीं कि तुमने मतलब वो कड़वा तेल लगा लिया या फिर वो ठंडा ठंडा कूल कूल लगवा लिया, वो नहीं होगा। एक सूटेबल ऑयल लेते हैं हम यहाँ पे। सूटेबल ऑयल का मतलब क्या होता है, हम चाहते हैं कि जो गैंग पार्टिकल है वो पानी के साथ भीग जाए और जो और पार्टिकल्स हैं वो ऑयल के साथ भीग जाएं। तो कौन किसके साथ वेट होगा इसमें डिफरेंस रहता है। ठीक है, तो उसको बोलते हैं प्रेफरेंशियल वेटिंग, कि प्रेफरेंस है कि हमने किसके साथ गीला होना है, राइट। देखिए, a suspension of powdered ore in water is made followed by addition of collectors. तो कलेक्टर्स कौन कौन होते हैं भैया? Pine oil, fatty acids, xanthates, है ना, सोडियम मिथाइल ज़ैंथेट्स एटसेट्रा। और फ्रॉथ स्टेबलाइजर कौन होते हैं? क्रिसोल और एनिलिन एज अ फ्रॉथ, मतलब जो झाग है वो बना रहे उसको स्टेबलाइज करते हैं। Then ore particles are made wet by oil, तो ओर पार्टिकल को गीला करेगा ऑयल और वो सरफेस पे आ जाएंगे झाग के साथ, और जबकि जो इंप्योरिटीज हैं they are wetted by water, तो वो पानी के साथ नीचे सेटल हो जाती हैं। ठीक है, अब तो ये तरीका हो गया, मेन रिवीजन चल रहा है। अब अगर हमारे पास मान लीजिए दो सल्फाइड ओर हैं, उन्हीं को आपस में एक दूसरे से सेपरेट करना है, तब भी आप froth flotation मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना होता है, उसके लिए दो तरीके हैं। एक तरीका है adjusting proportion of oil to water, मतलब कितना तेल डाला कितना पानी डाला, इसके प्रोपोर्शन को वेरी करके हम दो सल्फाइड ओर्स को भी सेपरेट कर सकते हैं। और दूसरा तरीका है बाय यूजिंग डिप्रेसेंट्स। डिप्रेसेंट्स क्या करता है, दो सल्फाइड ओर में से एक के साथ रिएक्ट कर लेगा और उसको डिसॉल्व कर लेगा, दूसरे को छोड़ देगा, तो दूसरे को सरफेस पे जाने देगा। Like NaCN as a depressant use करते हैं जब जिंक सल्फाइड और PbS को सेपरेट करना हो, तो NaCN zinc sulphide के साथ रिएक्ट करके उसको नीचे रख लेगा, जबकि PbS को ऊपर जाने देगा। ठीक है, तो दो तरीके हो गए। Next is magnetic separation. हमारे पास यहां पर एक कन्वेयर बेल्ट होती है, एक रोलर आपका मैग्नेटिक होता है और एक नॉन मैग्नेटिक होता है। तो ओर वाला जो मिक्सचर आपका पाउडर जब वो यहाँ से आया तो उसमें जो मैग्नेटिक पार्टिकल्स होंगे, चाहे वो ओर के हों चाहे वो इंप्योरिटीज के हों, वो मैग्नेटिक रोलर के साथ चिपक के थोड़ा अंदर की तरफ गिरेंगे, और जो नॉन मैग्नेटिक पार्टिकल्स होंगे वो टेंजेंशियल वेलोसिटी की वजह से थोड़ा आगे जाके गिरेंगे। तो इस तरह से नॉन मैग्नेटिक और मैग्नेटिक पार्टिकल्स को आप सेपरेट कर सकते हो। तो ये जनरली किसके लिए करते हैं, जैसे मैग्नेटाइट ओर है Fe3O4, फिर क्रोमाइट हो गया FeO Cr2O3, pyrolusite MnO2, tungsten ore, इनके लिए हम मैग्नेटिक सेपरेशन इस्तेमाल करते हैं। Next is leaching. Leaching एक केमिकल प्रोसेस है। अब तक आपने जो पढ़े उनमें कोई केमिकल रिएक्शन नहीं था, वो फिजिकल प्रोसेस थे। लीचिंग एक केमिकल प्रोसेस है। यहां पर एक सूटेबल सॉल्वेंट यूज किया जाता है। सूटेबल सॉल्वेंट क्या होता है? एक ऐसा सॉल्वेंट जिसमें और पार्टिकल घुल जाएगा, इंप्योरिटीज नहीं घुलेंगी। तो और घुल गया पूरा, फिर आपने उसको फिल्टर किया तो जो घुल चुका था वो तो फिल्टर से पास कर जाएगा, पर जो इंप्योरिटीज थी वो फिल्टर पेपर पे पीछे रह जाएंगी। तो इस तरह से आपने इंप्योरिटीज को सेपरेट कर लिया, राइट। तो देखिए पहला तरीका हो गया leaching of alumina from bauxite. तो बॉक्साइट is Al2O3, इसको सोडियम हाइड्रोक्साइड, अब देखो ये जो बॉक्साइट है ये वाला, इसमें इंप्योरिटीज हैं, तो इसको आपने सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ ट्रीट किया तो सोडियम एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बना, या ऐसे बोल दीजिए सोडियम टेट्राहाइड्रोक्सो एल्यूमिनेट बना ये जनाब। अब ये जो था ये सॉल्युबल था, ठीक है। फिर आपने इसको फिल्टर किया, इंप्योरिटीज अलग होगी। फिर अगले स्टेप में इसको कार्बन डाइऑक्साइड से ट्रीट किया, क्योंकि हमें वापस से Al2O3 चाहिए, तो सोडियम टेट्राहाइड्रोक्सो एल्यूमिनेट को कार्बन डाइऑक्साइड से ट्रीट करने पे आपको मिला हाइड्रेटेड एल्यूमिना। अब ये जो वाटर है ये आपको नहीं चाहिए, है ना, प्लस सोडियम बाइकार्बोनेट, फाइन। अब इसको आपने सेपरेट कर ली क्योंकि ये जनाब सॉलिड थे, सॉलिड फॉर्म में इसको आपने प्रेसिपिटेट को अलग कर लिया और फिर इसको हीट किया, हीट से सारा पानी निकल गया और आपको Al2O3 pure form में मिल गया। वैसे ही सिल्वर और गोल्ड की सेपरेशन में भी, उनकी मेटलर्जी में भी लीचिंग इस्तेमाल की जाती है, ठीक है, उनकी प्योरिफिकेशन में, और उसमें जो सॉल्वेंट होता है वो आपका साइनाइड होता है। तो यहाँ पर मेटल मतलब सिल्वर या gold plus cyanide plus 2H2 plus O2। O2 का ध्यान रखना, O2 यहाँ पर as a oxidising agent use की जाती है, ये क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है, ठीक है। तो साइनाइड के साथ रिएक्ट करके MCN twice 1 negative, cyanide के साथ कॉम्प्लेक्स बनाएंगे, फिर उस कॉम्प्लेक्स में से मेटल को बाहर निकालने के लिए हम एक रिड्यूसिंग एजेंट का इस्तेमाल करते हैं, जो कि जिंक भी हो सकता है और जिंक के अलावा कोई और रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी वाला एलिमेंट भी हो सकता है। तो इस तरह से हमने क्या किया, गैंग पार्टिकल्स को निकाल दिया, इंप्योरिटीज को निकाल दिया। अब बात आती है नेक्स्ट, है ना, और क्या क्या है हमारे पास तरीके हैं। देखिए तो प्यूरिफिकेशन की अब बात आती है, प्रॉपर हमें इसको प्यूरिफाई करना है, कुछ इंप्योरिटी जो डायरेक्टली नहीं निकल पाती हैं, ठीक है। देखिए तो हाईली एक्टिव मेटल जो हैं लाइक सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, तो इनको आप किसी रिड्यूसिंग एजेंट से रिएक्ट नहीं करवा सकते क्योंकि खुद ही ये बहुत स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट्स हैं। तो इनकी रिडक्शन के लिए क्या करते हैं हम, इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन यूज करते हैं।
ठीक है, इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन के थ्रू इनको हम मेटल फॉर्म में रिसीव करते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो oxides of highly electropositive metals do not easily reduce with coke और अदर रिड्यूसिंग एजेंट्स। तो ये तरीका क्लियर हो गया आपको। तो प्योर मेटल आपको यहाँ पे कैथोड पे मिलेगा। दूसरा हो गया रोस्टिंग। अभी रोस्टिंग क्यों करते हैं, जो हम क्लास में करते हैं उसके अलावा क्यों करते हैं? देखिए रोस्टिंग और कैल्सिनेशन दो तरीके हैं। जो भी आपको ओर मिलेगा, अब थोड़ा प्यूरिफाइड वाला ओर, वो हमें किस फॉर्म में चाहिए? ऑक्साइड ओर हमें चाहिए होता है। मतलब अगर हमारे पास कार्बोनेट ओर हो तो उसको ऑक्साइड में कन्वर्ट करो, सल्फाइड हो उसको भी ऑक्साइड में कन्वर्ट करो। तो ओर किसी भी फॉर्म में हो, सल्फेट हो, सल्फाइड हो, कार्बोनेट हो, हाइड्रोक्साइड हो, उसको ऑक्साइड में ही कन्वर्ट करना है। काहे को? क्योंकि ऑक्साइड को रिड्यूस करना होता है आसान। ठीक है, तो ऑक्साइड में कन्वर्ट करने के लिए दो तरीके हैं, कैल्सिनेशन और रोस्टिंग। कैल्सिनेशन एयर की एब्सेंस में की जाती है। क्यों? जैसे मान लीजिए कार्बोनेट ओर है तो इसके पास ऑक्सीजन तो अपने आप है, तो इसको बाहर से एक्स्ट्रा ऑक्सीजन लेने की जरूरत नहीं है। ऑक्साइड बनाने के लिए पर्याप्त मात्रा में इसके पास ऑक्सीजन है, राइट। तो आपको एयर की एब्सेंस में हीट करना है। रोस्टिंग में क्या होता है, जैसे पीबीएस है, पीबीएस के पास ऑक्सीजन है क्या? नहीं, तो पीबीओ कैसे बनाओगे? ऑक्सीजन लानी पड़ेगी कहीं से, तो एयर की प्रेजेंस में हीट करेंगे। तो roasting is heating in the presence of air और in the excess of air. तो ये समझ आ गया, जिससे सल्फाइड ओर जो है वो ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये होता है रोस्टिंग। Then और जो वॉलेटाइल इंप्योरिटीज हैं वो वेपर बन के निकल जाती हैं। कैल्सिनेशन मींस एयर की एब्सेंस में हीट करना नियर the melting point, और उसमें भी जो वॉलेटाइल इंप्योरिटीज हैं वो वेपर बन के बाहर निकल जाएंगी या ऑक्साइड बन के निकल जाएंगी। Then next तरीका हो गया, तो यहां तक पहुंच गए आप, ठीक है। अब इसके बाद आप सारे सारे मेटल ऑक्साइड मिलेंगे आपको, क्योंकि या तो रोस्टिंग से वो ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगा या कैल्सिनेशन से वो ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इस ऑक्साइड में से ऑक्सीजन हटा के आपको मेटल मिल जाएगा। तो बेसिकली इस ऑक्साइड की करनी क्या आपको, इसकी करनी है आपको रिडक्शन, राइट। तो इसकी रिडक्शन करने के लिए आप क्या यूज करेंगे? रिड्यूसिंग एजेंट्स यूज करेंगे, ठीक है। अब रिड्यूसिंग एजेंट भांति भांति के होते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। तो उसके बाद जो आपने रिड्यूस कर दिया तो आपको मिला मेटल, पर वो मेटल प्योर नहीं है, इम्प्योर मेटल है। उसको फर्दर प्यूरिफाई करने के लिए रिफाइनिंग मेथड्स इस्तेमाल किए जाते हैं। तो हम बात करेंगे इनके बारे में, चिंता मत करिए। अब देखिए बात आती है रिडक्शन की। तो रिडक्शन करने के लिए पहला तरीका आपके पास है स्मेल्टिंग। स्मेल्टिंग मतलब बेटा कोक के साथ, पीने वाला नहीं, कार्बन वाला कोक, ठीक है। कार्बन वाले कोक के साथ उसको हीट करते हैं क्योंकि कोक एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। तो स्मेल्टिंग मींस जो कंसंट्रेटेड ओर है, मतलब जिसमें से इंप्योरिटीज हटा ली गई हैं, उसको कोक और फ्लक्स के साथ ट्रीट किया जाता है हाई टेम्परेचर पे। This process is called smelting. याद रखिए इसमें एसिडिक और बेसिक इंप्योरिटीज भी डालते हैं जिनको फ्लक्स कहते हैं, ठीक है। Now with hydrogen, तो हाइड्रोजन को भी as a reducing agent use किया जा सकता है। एल्यूमिनोथर्माइट प्रोसेस, एल्यूमिनोथर्माइट प्रोसेस में aluminium as a reducing agent use किया जाता है क्योंकि एल्यूमिनियम की ऑक्सीजन के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग एफिनिटी है। अदर मेटल्स लाइक मैग्नीशियम, ये भी as a reducing agent use किए जा सकते हैं। सेल्फ रिडक्शन या ऑटो रिडक्शन क्या होता है, हमें सामने से कोई नया रिड्यूसिंग एजेंट नहीं चाहिए, हम अपने आप में ही रिडक्शन कर लेंगे। तो जैसे कॉपर सल्फाइड O2 से आपने ट्रीट किया तो पहले Cu2 और SO2 बना, अब ये पूरी तरह नहीं हुआ, सल्फाइड को आपने पूरी तरह ऑक्साइड में कन्वर्ट नहीं किया है, मतलब रोस्टिंग कंप्लीट नहीं हुई है, थोड़ा सा सल्फाइड भी बच जाएगा, थोड़ा सा ऑक्साइड भी होगा, तो ये दोनों आपस में फिर रिएक्ट करके कॉपर प्लस SO2 बन जाता है। मतलब रिड्यूसिंग एजेंट आपको बाहर से नहीं लाना पड़ा, ऑक्साइड और सल्फाइड आपस में ही रिएक्ट करेंगे। तो कॉपर के केस में एक ही अच्छा एग्जांपल है, this is called self reduction या ऑटो रिडक्शन, ठीक है। और कौन कौन से मेटल शो करते हैं? मरकरी, लेड, कॉपर, ये तीन मेटल सेल्फ रिडक्शन करते हैं। Then बात आती है एलिंगम डायग्राम की। एलिंगम डायग्राम में बेसिकली क्या होता है आपके पास, डेल्टा जी not formation का टेम्परेचर के साथ एक प्लॉट होता है, राइट। तो each plot is a straight line except जब फेज चेंज आता है, मतलब इस स्ट्रेट लाइन में जब चेंज आएगा स्लोप का तो वहां पे कोई फेज चेंज हो रहा है, मतलब लिक्विड से गैसेस में जा रहा है, सॉलिड से लिक्विड में, लिक्विड से गैस, कोई फेज चेंज वहां पे हो रहा है, तभी वहां पे स्लोप चेंज होती है, ठीक है। तो मोस्टली आपको ये पॉजिटिव स्लोप वाले ही मिलेंगे। अब इसमें जनरली पूछा क्या जाता है, देखो यार, जैसे मान लीजिए मुझे FeO को रिड्यूस करना है, FeO को रिड्यूस करके आयरन में कन्वर्ट करना है, तो मुझे एक रिड्यूसिंग एजेंट लेना पड़ेगा। तो मैं कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट लूं और किस टेम्परेचर पे हीट करूं उसको ताकि मुझे ये रिडक्शन कंप्लीट हो जाए। देखिए जिस भी ऑक्साइड को आपको रिड्यूस करना है उसका ग्राफ पकड़ो, ये वाला ग्राफ है इसका, इससे नीचे वाले जितने भी ग्राफ हैं वो एज ए रिड्यूसिंग एजेंट इस्तेमाल किए जा सकते हैं। मतलब FeO को रिड्यूस करने के लिए मैं कौन कौन ले सकता हूं, इसके नीचे कौन कौन है, जिंक है, क्रोमियम है, टाइटेनियम है, एल्यूमिनियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है। तो जो नीचे वाला है वो ऊपर वाले ऑक्साइड को रिड्यूस कर सकता है, तो नीचे वाला मेटल ऊपर वाले ऑक्साइड को रिड्यूस कर देता है। और सेकेंडली जितना नीचे होगा, मतलब दोनों के बीच में जितना गैप होगा उतनी ही आसान होगी रिडक्शन। जैसे इसके केस में कैल्शियम बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट हो जाएगा, मैग्नीशियम बहुत अच्छा होगा, जैसे जैसे गैप घटता जाएगा आपकी रिड्यूसिंग की पावर जो है वो कम होती जाएगी। तो this is Ellingham diagram in short form, ठीक है। तो नीचे वाला ऊपर वाले को रिड्यूस कर सकता है, क्लियर है ये। जैसे ये ग्राफ देखिए, ए पॉइंट से पहले मैग्नीशियम नीचे है तो मैग्नीशियम Al2O3 को रिड्यूस कर पाएगा up to this temperature range. उसके बाद मैग्नीशियम का ग्राफ ऊपर चला गया तो अब मैग्नीशियम जो है वो Al2O3 को रिड्यूस नहीं कर पाएगा बियॉन्ड this temperature. तो ये हमें पता चल जाता है एलिंगम डायग्राम से कि किस टेम्परेचर रेंज में कौन सा रिएक्शन हो पाएगा। Next is refining of metal. तो आपको क्रूड मेटल मिल चुका है, अब उसमें से बहुत थोड़ी थोड़ी जो इंप्योरिटी अभी भी बची रहती है उनको निकालना है। तो उसका पहला तरीका हो गया डिस्टिलेशन। डिस्टिल किसको करते हैं भैया? डिस्टिल होते हैं जहां पे आपको बॉइलिंग पॉइंट के डिफरेंस के बेसिस पे कि जो कम टेम्परेचर पे बॉइल हो जाते हैं मेटल्स उनको डिस्टिलेशन से सेपरेट किया जाता है, जैसे कि जिंक, कैडमियम, मरकरी, ठीक है। ये इतने लो बॉइलिंग वाले होते हैं, ये बेचारे वेपर बन के निकल जाते हैं, तो they are refined by distillation. Second is liquation, heat करके उनको मेल्ट करके अलग कर लिया जाता है इंप्योरिटी से। मान लीजिए इंप्योरिटीज का मेल्टिंग पॉइंट हाई है और मेटल का लो है, तो आप हीट करेंगे तो जो मेटल है लो मेल्टिंग पॉइंट वाला वो धीरे धीरे मेल्ट होके लिक्विड बन के फ्लो करके आगे निकल जाएगा बह के, और जो इंप्योरिटीज है वो मेल्ट नहीं, वो पीछे रह जाएंगी। तो इस तरीके से आप इनको सेपरेट कर पाते हो। तो इसमें टिन, लेड, मरकरी, बिस्मथ को सेपरेट कर पाते हैं, ठीक है। और इनकी इंप्योरिटीज का मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, याद रखना। Then electrolysis, electrolysis में एनोड में इम्प्योर मेटल को रखा जाता है और कैथोड पे आपको प्योर मेटल मिलता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलाइसिस किसका करवाते हैं?
Copper, zinc, silver, gold, aluminium, इनके लिए इलेक्ट्रोलाइसिस यूज किया जाता है, राइट। तो क्लियर हो गया ये, यहाँ तक की कहानी क्लियर है। Next is, sorry there was some background noise. Next is zone refining. Zone refining में क्या होता है, देखिए this is कि इंप्योरिटीज हमारी मोल्टन स्टेट में ज्यादा अच्छे से घुलती हैं, ठीक है, मोल्टन स्टेट में इंप्योरिटीज ज्यादा अच्छे से घुल पा रही हैं, इस प्रिंसिपल के ऊपर ये बेस्ड होता है। और जैसे यहां पर आप हीट कर रहे हैं तो हीट करने से क्या होगा, ये वाला सेक्शन जो मेल्ट होगा मेटल रॉड का, इंप्योरिटीज इसी में रहना प्रेफर करेंगी। तो जैसे जैसे हीटर आगे जाएगा ये सेक्शन भी आगे आगे जाएगा, इंप्योरिटीज भी आगे आगे जाएंगी, तो इस पूरे सेक्शन की इंप्योरिटीज धीरे धीरे हीटर के साथ उसी डायरेक्शन में जाने लगेंगी और लास्ट में सारी इकट्ठी हो जाएंगी। और इस वाले पार्ट को आप काट दोगे तो पीछे की रॉड में क्या होगा, प्योरिटी बढ़ जाएगी। This is called zone refining. तो ये किसके लिए करते हैं, जर्मेनियम, सिलिकॉन, बोरॉन, गैलियम, जहां पर आपको थोड़ी हाई प्योरिटी का मेटल चाहिए होता है। Then vapour phase refining. Vapour phase refining के आपके दो मेथड हैं इंपॉर्टेंट। मॉन्स प्रोसेस, जहां पर निकल को कार्बन मोनोऑक्साइड से ट्रीट करके एक वॉलेटाइल कंपाउंड NiCO4 में कन्वर्ट किया गया, ये निकल आपका इंप्योर था। फिर NiCO4 को और हाई टेम्परेचर पे हीट किया तो वापस से वो टूट जाता है, पर जब वो वापस से टूटता है तो उसके अंदर जो थोड़ी बहुत इंप्योरिटी बची थी वो भी निकल जाती है, तो निकल प्लस 4CO आपको मिल जाता है। Second method is Van Arkel method. यहाँ पर हम किसको ट्रीट करते हैं, जिरकोनियम, टाइटेनियम, वैनेडियम के लिए यूज करते हैं इसको, एंड थोरियम। तो यहाँ पर आयोडीन के साथ उनका आयोडाइड बनाया जाता है, जो भी अगेन वॉलेटाइल कंपाउंड है और थोड़ा हाई टेम्परेचर पे हीट करने पे वापस से टूट जाएगा। तो टाइटेनियम को देखिए 2I2 से ट्रीट करके TiI4 बनाया, उसको फर्दर और हाई टेम्परेचर पे हीट करके वापस से तोड़ दिया, तो वापस से जब वो टूटा तो कुछ और इंप्योरिटीज थी वो निकल गई, तो ये पहले से ज्यादा अधिक प्योर फॉर्म में आपको मिल गया। Then hydrometallurgical processes, amalgamation, chromatographic methods, ये भी प्रोसेसेस हैं। You can just pause the video and read about this. ये उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए इनको मैं नोट्स में तो इंक्लूड कर दूंगा, बट इतना ज़्यादा इनको आप अगर रट्टा मारने के चक्कर में हो तो उतना भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये नहीं है, है ना। क्रोमेटोग्राफी आपने थोड़ा बहुत ऑर्गेनिक chemistry में पढ़ी हुई है, ठीक है। क्रोमेटोग्राफी में क्या होता है भैया, एक मिक्सचर में अलग अलग कंपोनेंट्स हैं, अलग हर कंपोनेंट का एड्सॉर्ब होने का जो टेंडेंसी है वो अलग अलग होगी, उसके बेसिस पे उनको सेपरेट कर लिया जाता है। क्रोमेटोग्राफी में ऐसा होता है। Poling method important है। देखिए पोलिंग मेथड में क्या होता है, basically the impure metal containing oxide as impurity, metal में जो इंप्योरिटी है वो उसके ऑक्साइड्स की हैं, can be purified by this method. The molten impure metal is stirred with green poles of wood. लकड़ी के हरे जो मतलब लट्ठे होते हैं उनसे इसको हिलाते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है, ग्रीन पोल्स ऑफ वुड जब वो हाइड्रोकार्बन प्रोवाइड करेगा, क्योंकि लकड़ी बेसिकली हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। तो उसकी इतनी हीट पे जब आप उससे लकड़ी से उसको हिला रहे हो तो उससे हाइड्रोकार्बन गैसेस रिलीज होती हैं जो कि एज ए रिड्यूसिंग एजेंट काम करती हैं और उस ऑक्साइड को वापस से मेटल में रिड्यूस कर देंगी। तो ये कॉपर के केस में इस्तेमाल किया जाता है पोलिंग, ठीक है।
Next is cupellation. Cupellation के केस में क्या होता है, देखिए, in this process ores और alloyed metals are treated under very high temperature and have controlled operation to separate. अब देखो ये वाली कहानी बेकार है, इसमें जो आप काम की चीज that is silver, ठीक है, एंड गोल्ड। तो operation to separate noble metal like silver and gold from base metal like zinc, bismuth and arsenic. तो इन तीनों की प्यूरिफिकेशन के लिए कि इनमें सिल्वर और गोल्ड की जो थोड़ा सा अमाउंट है इंप्योरिटी की फॉर्म में, उसको हटाना है, ठीक है, ओके। बस इतना सा याद रखना आपको अभी। और एक क्यूपलेशन के नाम बोलते हैं इसको, छोटा सा जो इसका जो क्या होती है देखिए, स्मॉल बोट शेप्ड डिश होती है, उसके नाम की वजह से नाम क्यूपलेशन पड़ता है, ठीक है, उसको क्यूपल बोलते हैं। बेसेमराइजेशन, बेसेमराइजेशन स्टील मैन्युफैक्चरिंग में काम आता है काफी ज्यादा। In this process the impure metal is heated in a Bessemer converter and a blast of compressed air is blown through the molten mass. तो मोल्टन मास जो है, मतलब मेटल को अपने मोल्टन फॉर्म में ले आए, उसके थ्रू एयर पास कर रहे हैं आप, ठीक है, ऐसा नहीं करते कि कुछ लिमिटेड टाइम तक limited quantity of air pass की जाती है, उस प्रोसेस से वो फर्दर प्यूरिफाई होता है। तो impurities get removed in the form of oxides, तो इंप्योरिटीज उस एयर के साथ रिएक्ट करके ऑक्साइड बन के बाहर निकल जाती हैं, तो ये स्टील बनाने के काम आता है, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, पार्ट 2 में इसके देखेंगे हम डिफरेंट डिफरेंट जो मेथड्स हैं हमारे पास, जैसे आपको जिंक की प्योरिफिकेशन करनी है पूरा, है ना, एक्सट्रैक्शन ऑफ जिंक कैसे होगा, एल्यूमिनियम कैसे होगा, आयरन के लिए, सिल्वर के लिए, वो जो डिटेल प्रोसेसेस हैं एक्सट्रैक्शन के, वो हम डिस्कस करेंगे सेकंड पार्ट में। Let me know आपको ये सेशन कैसा लगा and do share, like, subscribe. Thank you.